दोस्तो OnePlus Nord 2 के काफी ज़्यादा rumors और renders बहांडिकल गया रहे हैं अभी दोस्तो आपको तो पता हो का OnePlus Nord जब launch हुआ था काफी ज़्यादा popular हुआ था क्योंकि दोस्तो इसके specification काफी कमार के थे और जिस price point में launch हुआ था one of the best selling smartphone बन चुका था OnePlus का आप दोस्तो आपको तो पता है OnePlus Nord इतना popular हुआ था उसका successor OnePlus Nord 2 काफी जल्दी आपको इंडियन मार्केट में और global आपको देखने को मिलने वाला है बताया है दोस्तो ऐसा जा रहा है इस बर आपको OnePlus Nord में काफी अच्छी specification देखने को मिलेंगी और दोस्तो इस बर पहली बार OnePlus Nord के अंदर आपको Miradak का Diamond CD 1200 चिपसेट देखने को मिलेगा और दोस्तो ये OnePlus का पहला smartphone बन जाएगा जिसके अंदर आपको Qualcomm Snapdragon का चिपसेट देखने को नहीं मिलेगा Miradak का Diamond CD 1200 चिपसेट देखने को मिलेगा जो की काफी ज़्यादा powerful चिपसेट है 6NM पे बनाए चिपसेट काफी ज़्यादा battery efficient भी है और performance के काफी कमाल के आपको देखने को मिलने वाली है साथी साथ दोस्तों यह भी बताया जारे इस बार आपको display भी काफी अच्छी देखने को मिलेगी इस पर आपको 6.4 इंच की आपको काफी अच्छी रहने वाली है साथी साथ cameras की बात करें तो इसके अंदर दोस्तों कोई confirmation नहीं आई है लेकिन दोस्तों जहां तक मेरा मान है इसके अंदर आपको 64 megapixel का primary camera देखने को मिल सकता है अब इस Sony का sensor होगा इस Samsung का sensor होगा इसके बारे में कोई भी idea नहीं नगल के आईगी क्योंकि दोस्तों आपको पता है OnePlus Note का जो camera था इतना खास नहीं था क्योंकि दोस्तों camera की market में हमेसे OnePlus पीछे रहता है लेकिन दोस्तों अब आपको पता है इसका जो tie up होगा वे Hazel Blade Company के साथ हुआ है तो हो सकता है OnePlus Note 2 का camera आपको इस बार पहले से अच्छा देखने को मिल जाए तो हो सकता है दोस्तों इस बार आपको कोई कस्टमाई sensor देखने को मिल जा है Hazel Blade की तरब से आप देखना बाकिया दोस्तों की sensors के साथ आएगा साथी साथ ऐसा बताया जारा है इस बार आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी 30W का warp charge आपको out of the box देखने को मिलेगा और Android 11 पे ये smartphone रन करेगा फिलाल करें दोस्तों OnePlus 9 सीरीज आपको 23 March को इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी इसके बाद दोस्तों हो सकता है अप्राइल में या मही में OnePlus Note 2 भी आपको देखने को मिल जाए पाकी दोस्तों आप मुझे comment section में जुरूर बताना अगर OnePlus Note 2 इंडियन मार्केट में लोंच होता है और दोस्तों इसकी price point अगर 20,000 से 30,000 के बीच में रहने वाली है तो क्या आप इस smartphone को buy करोगे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना